Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद। आज अर्जुन रथ पर सवार होकर युद्ध के मैदान के बीचों बीच आ गए हैं, जहां से वे दोनों सेनाओं को अच्छी तरह से देख पा रहे हैं। और आज पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण पहली बार अर्जुन को कुछ बोलने जा रहे हैं। आइए देखते हैं भगवान श्री कृष्ण पहली बार अर्जुन को क्या बोलने जा रहे हैं। आज हम पच्चीसवां श्लोका करेंगे। पच्चीसवां श्लोका, भीष्म द्रोण परमुक्तः सर्वेषां च महीक्षिताम् उवाच पार्थ पश्येतान् समवेतान् कुरूनिति। अर्थात भीष्म, द्रोण और विश्व भर के अन्य समस्त राजाओं के सामने भगवान ने कहा कि हे पार्थ, यहाँ पर एकत्र सारे कुरुओं को देखो। अब अनुवाद के अनुसार, जैसा कि मैंने कल के श्लोक में बताया था कि भगवान श्री कृष्ण ऋषिकेश हैं, अर्थात सभी इंद्रियों के स्वामी। भगवान श्री कृष्ण ये भली भांति जानते थे कि अर्जुन के मन में क्या द्वंद्व चल रहा है। उन्होंने यहाँ पर अर्जुन को पार्थ कहा है। उन्होंने अर्जुन को पार्थ इसलिए कहा क्योंकि अर्जुन वासुदेव जी की बहन कुंती महारानी के पुत्र हैं और कुंती महारानी का दूसरा नाम पृथा है। मित्र के रूप में वे अर्जुन को बता देना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अर्जुन का सारथी बनना स्वीकार किया था। इसलिए श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि वे यहाँ युद्ध भूमि पर आए और भीष्म, द्रोण सहित सारे कुरुओं को देखें। आज का सुविचार, जब कोई हमारा हाथ और साथ दोनों छोड़ देता है, तब कृष्ण खुद हमारा हाथ पकड़ने और साथ देने आ जाते हैं। इसलिए हर काम कृष्ण को समर्पित करके करिए और देखिएगा कैसे आपका हर काम अच्छे से होता चला जाएगा और वह कर्म कृष्ण भावनावृत कर्म बन जाएगा, जिसका आपको आगे चलकर कोई बंधन नहीं होगा। इसी के साथ भगवद गीता यथारूप का पच्चीसवां श्लोका पूरा हुआ। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए और खुश रहिए। Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद।